Business barometer, स्टैटिस्टिक और मार्केट डाटा का उपयोग करके प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी बनाई। लेखक रोजर डब्ल्यू बेबसन, अनुवादक Yash Maaker, Hindi audiobook dot com द्वारा साल 2024 में प्रकाशित। अध्याय सात, copper के बारे में एक चर्चा। पिछले अध्यायों में देखा गया कि व्यापार और वित्त के नियमों के कारण वस्तुओं की कीमतों में उतार चढ़ाव होता है। कई वस्तुओं की कीमतों की प्रवृत्ति ऊपर की ओर होती है। इसके कई कारण हैं, जैसे कि सोने की आपूर्ति में वृद्धि, श्रम की बढ़ती कीमत और लोगों की बढ़ती खपत क्षमता। मांग की लगातार वृद्धि होती है, जिसे आपूर्ति की बढ़ती मात्रा पूरी तरह से पूरा नहीं कर पाती। हालाँकि जब इन कीमतों की प्रवृत्ति को ग्राफिक रूप से दर्शाया जाता है तो पंक्तियाँ सीधी नहीं होती, बल्कि जिगजैग होती है। प्रत्येक निम्न बिंदु पिछले बिंदुओं की तुलना में उतना कम नहीं होता और कीमतों की सामान्य दिशा ऊपर की ओर होती है, फिर भी निरंतर उतार चढ़ाव रहता है। सावधानीपूर्वक अध्ययन से यह भी पता चलता है कि ये अचानक परिवर्तन हर कुछ वर्षों के अंतराल पर होते हैं और ये परिवर्तन गर्मी और सर्दी की तरह निश्चित रूप से आते हैं। इस बयान को साबित करने के लिए कई कारण दिए जा सकते हैं, लेकिन हम केवल एक पर ध्यान देंगे। अगर किसी एक वस्तु की दिशा हमेशा बढ़ती रहती और उपरोक्त उतार चढ़ाव नहीं होता तो हर कोई उस एक वस्तु के निर्माण, बिक्री या निवेश के व्यवसाय में शामिल हो जाता। स्वाभाविक रूप से विभिन्न वस्तुओं के उतार चढ़ाव में बहुत अंतर होता है और कुछ वस्तुएँ अधिक उतार चढ़ाव दिखाती हैं, इसलिए कुछ वस्तुओं की कीमतों के उतार चढ़ाव को समझना अधिक कठिन होता है, विशेष रूप से उनके रेंज में बदलाव की भविष्यवाणी करना। लेकिन यह संभव है कि सभी वस्तुओं के समूह के सामान्य प्रवृत्ति को देखा जा सकता है। जैसे जैसे सभी वस्तुओं की सामान्य औसत कीमतें उतार चढ़ाव करती है और देश समृद्धि से मंदी की अवधि में और इसके विपरीत गुजरता है, वैसे ही न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर सभी स्टॉक भी उतार चढ़ाव करते हैं। स्टॉक मार्केट आमतौर पर व्यापारिक समृद्धि या मंदी की अवधि की पूर्वानुमान करता है और जैसा कि हमने दिखाया है, निवेशक भी ऐसी अवधियों के पूर्वानुमान कर सकते हैं, बशर्ते वे आवश्यक आंकड़े प्राप्त करें और उनका अध्ययन करें। किसान की तरह उन्हें पहले बीज खरीदने और उसे जमीन में गाड़ने के लिए तैयार रहना चाहिए, इसके बाद ही फसल की उम्मीद करनी चाहिए।
अधिकांश निवेशकों में इतना धैर्य नहीं होता कि वे डेटा प्राप्त करने और इंतज़ार करने में पैसा लगाएँ, क्योंकि उन्हें तत्काल परिणाम नहीं दिखते। बहुत से लोग जानते हैं कि मार्केट एक साल या उससे अधिक समय में नीचे जाएगा, फिर भी उनके पास इतना आत्मनियंत्रण नहीं होता कि वे एक साल तक इंतज़ार करें। पैसा उनके पास जलता रहता है और जैसे ही वे एक निश्चित राशि जमा करते हैं, वे उसे तुरंत निवेश करने की कोशिश करते हैं। भले ही वे जानते हैं कि बैंक में जमा करके वे उसी सुरक्षा को एक तिहाई कीमत पर खरीद सकते हैं। इसी प्रकार के लोग बड़े समृद्धि के समय में उन सुरक्षा को बेचने के लिए आवश्यक आत्मनियंत्रण और ऊर्जा नहीं रखते। हालाँकि उन लोगों के लिए जो आवश्यक डेटा एकत्र करने में पैसे लगाने के लिए तैयार हैं और अपने बेहतर निर्णय के अनुसार कार्य करने के लिए सेल्फ कंट्रोल रखते हैं, पैसा बनाने के अवसर असीमित होते हैं। ऐसे लोग पूरी तरह से नगद खरीदारी पर ध्यान केंद्रित करते हैं और केवल सबसे संवेदनशील स्टॉक्स में निवेश कर सकते हैं। हम यहाँ इस सिद्धांत को सभी प्रकार के स्टॉक पर लागू करने का अध्ययन नहीं कर सकते, इसलिए एक उदाहरण के रूप में केवल एक ही अनुप्रयोग पर विचार किया जाएगा, अर्थात उच्च गुणवत्ता वाले मानक लाभांश देने वाले copper स्टॉक को copper की बाजार मूल्य के अनुसार खरीदना और बेचना। स्टील स्टॉक्स, कपास मिल स्टॉक्स और अन्य प्रतिभूतियों की खरीदारी में उपयोग की गई प्रणाली के विवरण को समझने के बजाय उदाहरण का बिंदु यह दिखाना है कि इसे एक एकल वस्तु जैसे copper के साथ कैसे किया जाता है। दो मुख्य आवश्यकताएँ हैं। पहला, कि व्यापारिक स्थितियों के साथ लगातार संपर्क में रहना चाहिए और दूसरा, कि हमेशा सबसे अच्छे खदानों की जानकारी रखनी चाहिए। यह समझते हुए कि निम्न और उच्च बिंदु एक वर्ष से दूसरे वर्ष में बदलते हैं, इसलिए यह असंभव है कि एक ब्रोकर एक नियम दे सके, जैसे copper स्टॉक को तब बेचना चाहिए जब धातु की कीमत 24 सेंट से ऊपर हो और तब खरीदना चाहिए जब धातु की कीमत 24 सेंट से नीचे हो, क्योंकि हर एक वर्ष 24 सेंट उच्च हो सकता है और दूसरे वर्ष नहीं। इसके अलावा आज की सबसे सुरक्षित स्टॉक वे नहीं हो सकते जिनमें कुछ साल पहले निवेश करना सबसे अच्छा था। इसलिए इन बिंदुओं पर डेटा प्राप्त करने के लिए किसी केंद्रीय एजेंसी से जानकारी प्राप्त करना आवश्यक है। प्रेस पर इस जानकारी के लिए भरोसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसके कारण आसानी से समझे जा सकते हैं। प्रेस हमेशा तथ्य नहीं बता सकता, विशेष रूप से जब दृष्टिकोण नकारात्मक होता है। सामान्य प्रक्रिया निम्नलिखित है।
वर्तमान मूल्य उच्च या निम्न है, यह समझने के लिए व्यापारिक बैरोमीटर और मौलिक सांख्यिकी का अध्ययन सबसे अच्छा तरीका है। धातु के लंबे समय तक उच्च और निम्न मूल्य दर्शाने वाली तालिकाओं का भी अध्ययन करना चाहिए, लेकिन ये आंकड़े क्लियरिंग्स, फेलियर्स, फॉरेन trade आदि जैसे सामान्य आंकड़ों की तुलना में उतने महत्वपूर्ण नहीं है, जिनसे धातु के मूल्य की भविष्यवाणी की जा सके। धातु की कीमत और copper स्टॉक के बीच वही संबंध होता है जैसा कि रेलवे की कमाई और रेलवे स्टॉक के बीच होता है। जब धातु की कीमत सार्वजनिक रूप से बदल जाती है, तब स्टॉक में trade करना देर हो चुकी होती है। स्टॉक में सफलतापूर्वक trade करने के लिए धातु की कीमत में बदलाव की भविष्यवाणी करनी होती है। यह केवल सामान्य व्यापारिक स्थितियों पर मौलिक सांख्यिकी के अध्ययन द्वारा किया जा सकता है। अगली समस्या उन खदानों की सूची चुनने की होती है जिनमें निवेश करना है। निम्नलिखित तालिका पंद्रह लाभांश देने वाली copper खदानों की सूची देती है और उनकी अधिकतम लाभांश दर क्या हो सकती है, इसका अनुमान लगाती है। यह 24 सेंट प्रति पाउंड के copper के आधार पर है। तालिका यह दिखाती है कि कंपनियाँ 18 सेंट प्रति पाउंड और उससे कम पर क्या सिद्धांत रूप में कमा सकती है। ये आंकड़े बिल्कुल सटीक नहीं है, क्योंकि यह मानते हुए चलाई जाते हैं कि प्रति पाउंड की लागत स्थिर रहती है, जबकि वास्तव में छोटे उत्पादन के साथ प्रति पाउंड की लागत अधिक होती है। इसलिए ये आंकड़े अधिकतम आंकड़े के रूप में लिए जा सकते हैं। इन तालिकाओं को खदान के वर्तमान उत्पादन और खनन किए गए अयस्क की प्रति पाउंड नेट लागत को ध्यान में रखते हुए संकलित किया जाता है। उदाहरण के लिए, एमेल्गामेटेड की वर्तमान लागत 10 सेंट है, एनाकोंडा की 12 सेंट, कैलमेट एंड एरिज की 7 सेंट और नॉर्थ बूट की 9 सेंट है। इस लागत को प्रति पाउंड बिक्री मूल्य से घटाकर प्रति पाउंड लाभ निकालता है। फिर वह प्रति पाउंड लाभ को उत्पादन से गुणा करता है और उसे सभी उपलब्ध शेयरों की संख्या से विभाजित करता है। एक और तत्व भी है, जब कीमत गिरती है तो उत्पादन भी घटता है। इसलिए अगर कीमत 14 सेंट है तो संभवतः 24 सेंट की तुलना में तीन पांचवां हिस्सा ही copper निकाला जाता है और इसलिए उपरोक्त तालिका में दिए गए आंकड़ों को समायोजित करना पड़ेगा। बॉबसन सिस्टम के कार्ड से प्रत्येक खदान का उत्पादन आसानी से प्राप्त किया जा सकता है और किसी भी समय वास्तविक उत्पादन और अधिकतम उत्पादन के संबंध को जानकर आंकड़ों को ठीक किया जा सकता है। आमतौर पर उच्च लागत वाले उत्पादक खदान को धातु बाजार के गिरने से सबसे अधिक नुकसान होता है, इसलिए शेयर लाभ की हानि में पूंजीकरण को भी ध्यान में रखना पड़ता है।
उदाहरण के लिए दो चरम कंपनियों पर विचार करें, कंपनी नंबर एक और कंपनी नंबर दो। पहली कंपनी के पास तीन लाख शेयर हैं और यह 4.1 सेंट प्रति पाउंड पर copper बनाती है। दूसरी कंपनी के पास केवल साठ हजार शेयर हैं और यह चौदह सेंट प्रति पाउंड पर copper बनाती है। अगर धातु की कीमत पंद्रह सेंट के बजाय छब्बीस सेंट होती है तो पहली कंपनी के लाभ आधे हो जाएँगे, यानी तेरह पॉइंट छियालीस डॉलर प्रति शेयर से छह पॉइंट अड़सठ शेयर पर आ जाएँगे, जबकि दूसरी कंपनी के शेयर लाभ छब्बीस सेंट की तुलना में केवल एक छठा होंगे और चौंतीस डॉलर से पाँच पॉइंट तैंतीस पर गिर जाएँगे। copper की कीमत में एक सेंट की उतार चढ़ाव से कंपनी नंबर एक के लाभ में बासठ सेंट का अंतर होता है और कंपनी दो के लाभ में दो पॉइंट तैंतीस डॉलर का अंतर होता है। इसी तरह एक सेंट की गिरावट से एनाकोंडा के लाभ में लगभग तिरासी सेंट प्रति शेयर की कमी होती है। copper रेंज में लगभग पिचासी सेंट और नॉर्थ बूट और अमलगामेटेड में लगभग एक पॉइंट पैंतीस डॉलर की कमी होती है। इस बिंदु पर पहुँचने के बाद यह संभव है कि बिक्री मूल्य पर अर्जित प्रतिशत के साथ-साथ मूल्य पर अर्जित प्रतिशत का भी आकलन किया जा सके, जिसे उपरोक्त तरीके से ज्ञात किया जाता है। उपरोक्त तर्क के आधार पर व्यावहारिक निवेश के लिए निम्नलिखित नियम है। नंबर एक, उन कंपनियों के मानक लाभांश वाले स्टॉक्स की सूची बनाएँ जो पूर्ण रिपोर्ट जारी करती है। दूसरा, ऐसी कंपनियों के नाम को सूची में चिन्हित करें जो पर्याप्त विकास कार्य कर रही हैं और जिनके पास लंबे समय के लिए अयस्क ब्लॉक किए गया है। तीसरा, उन चिन्हित कंपनियों में से वह स्टॉक चुनें जो copper की कम कीमत पर बिक्री मूल्य पर सबसे अधिक प्रतिशत अर्जित करेगा। इस विश्लेषण के परिणाम स्वरूप यह स्पष्ट होता है कि सबसे अच्छा एकल स्टॉक कौन सा है। यदि चार या पाँच स्टॉक लगभग समान परिणाम दिखाते हैं तो एक निवेशक को अपने पैसों को इन सभी में विभाजित करना सबसे अच्छा होता है। जब उत्पादन की लागत का आकलन करते हैं तो तीन तत्वों पर ध्यान देना चाहिए। एक, प्रति टन चट्टान में copper की पाउंड की मात्रा। दो, आपूर्ति, श्रम आदि की लागत, जिसमें कर और सभी निश्चित खर्च शामिल हैं। तीन, विकास, मशीनरी आदि पर खर्च की गई राशि। पहला तत्व तुलना के लिए सबसे महत्वपूर्ण है और निम्नलिखित तालिकाएँ प्रमुख खानों की सूची देती है, जिनमें दैनिक तौर पर चट्टानों की औसत टन, प्रति टन चट्टान में copper की पाउंड और copper का प्रतिशत शामिल है। दूसरा तत्व प्रत्येक खान के लिए अधिक या कम समान होता है, लेकिन तीसरा तत्व विभिन्न खानों में बहुत भिन्न होता है। यह तीसरा तत्व महत्वपूर्ण है, लेकिन संतोषजनक जानकारी प्राप्त करना मुश्किल होता है, खासकर अधिक संवेदनशील संपत्तियों के लिए।
इस डेटा को प्राप्त करने के बाद सफल निवेश का रहस्य बस इतना है कि जब बिज़नेस बैरोमीटर सामान्य व्यापार को मंदी की स्थिति में दिखाते हैं और copper की कीमत औसत खान की उत्पादन लागत से कम हो तो इन स्टॉक को खरीदना है और इन्हें कुछ वर्षों तक रखना है, जब तक बिज़नेस बैरोमीटर देश को बड़ी समृद्धि की स्थिति में दिखाते हैं। लेकिन यह भी ध्यान दें कि परिस्थितियों में बदलाव आने वाला है, जब स्टॉक को बेचा जाना चाहिए। जब स्टॉक्स बेचे जाएँ तो पैसे को किसी सुरक्षित बैंक में जमा किया जाना चाहिए या उच्च गुणवत्ता वाले बॉन्ड्स में निवेश किया जाना चाहिए, या जब तक धातु की कीमत गिरती है और देश एक और मंदी का सामना करता है, तब इन या अन्य मानक स्टॉक्स को फिर से खरीदा जा सकता है और कुछ वर्षों बाद निवेशक फिर से एक बड़े लाभ के साथ बेच सकता है। इस विधि में बहुत कम जोखिम होता है। अगर सबसे संवेदनशील स्टॉक ही खरीदे जाएँ और कोई कारण नहीं है कि कोई व्यक्ति पाँच हज़ार डॉलर की प्रारंभिक निवेश राशि को 20 वर्षों में दो लाख डॉलर में न बदल सके, बशर्ते वह हर साल सौ डॉलर खर्च करके मौलिक आंकड़े एकत्र और संकलित करने के लिए तैयार है वो। इस अध्याय में प्रस्तावित सिद्धांत इस धारणा पर आधारित है कि खदानें समाप्त नहीं होंगी और कोई अप्रत्याशित घटना इन खदानों को लाभहीन नहीं बनाएँगी। हम खदानों की भौतिक व्यवस्था, अन्य देशों में अधिक समृद्ध और बड़ी खदानों की खोज और कुछ अन्य पदार्थों के विकास की बात कर रहे हैं, जो औद्योगिक दुनिया में copper की जगह ले सकते हैं। इन धारणाओं को संवेदनशील रेलवे स्टॉक्स में निवेश करते समय नहीं देखा जाता, क्योंकि रेलवे हमेशा उनके ठोस परिसंपत्तियों और उनकी कमाई की क्षमता के लिए मूल्यवान रहेंगे। इसलिए निवेश के लिए हम मानते हैं कि रेलवे copper से कहीं बेहतर होते हैं। हालाँकि बाद के स्टॉक्स अक्सर स्पेकुलेशन उद्देश्यों के लिए लाभकारी होते हैं। बेबसन का स्टैंडर्ड बैरोमीटर। व्यापारियों और निवेशकों के लिए मौलिक वित्तीय स्थितियों से संबंधित विशेष सेवा। गलतफहमी से बचने के लिए हमें पहले यह स्पष्ट करना होगा कि यह कार्य हमारे द्वारा शुरू नहीं किया गया था, बल्कि इसे कुछ साल पहले अमेरिका के सबसे सफल बैंकों और वाणिज्यिक फर्मों द्वारा प्रारंभ किया गया था। हालाँकि प्रत्येक फर्म द्वारा स्वतंत्र रूप से यह काम करने का खर्च बहुत अधिक था, जिससे छोटे बैंक, निवेशक और व्यापारी स्वतंत्र रूप से ज़िम्मेदारी उठाने में हिचकिचा रहे थे। इसलिए हमें हमारे केंद्रीय कार्यालय को यह कार्य सौंपने के लिए कहा गया, ताकि खर्च को विभिन्न व्यक्तियों के बीच विभाजित किया जा सके और जो हमारे सदस्य बने और इसके परिणाम स्वरूप लाभ प्राप्त किया। चूँकि हम कई वर्षों से इसी तरह का अन्य कार्य कर रहे थे, हमने ज़िम्मेदारी लेने के लिए सहमति दी।
सामान्य तालिकाएँ और चार्ट। हमारा कार्य सभी तथ्यों और आंकड़ों को बड़ी सावधानी, प्रणाली और निष्पक्षता के साथ एकत्र करना है, जो भविष्य की व्यापारिक स्थितियों की भविष्यवाणी में किसी भी तरह से सहायता कर सकते हैं। सभी आंकड़े व्यवस्थित, विश्लेषित और तालिकाबद्ध किए जाते हैं और प्रत्येक विषय से संबंधित महत्वपूर्ण आंकड़े चुने जाते हैं और सब्सक्राइबर्स को भेजे जाते हैं। तालिकाओं के अलावा महत्वपूर्ण विषयों को ग्राफिक रूप में चार्ट के रूप में दिखाया जाता है। कुल मिलाकर ये लगभग 25 विषय या तालिकाएँ होती है, जैसे कि विफलताएँ, रेलवे कमाई, फ़सलें, बैंक क्लियरिंग, सोने की गतिविधियाँ, व्यापार संतुलन आदि। संक्षेप में, हमारा काम उन नियमित क्लर्कों के काम के समान है जो हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए आंकड़े एकत्र करते हैं। व्यापारी जो इन तालिकाओं को अपने कार्यालय में रखते हैं, वे किसी भी समय इनका संदर्भ ले सकते हैं और देख सकते हैं कि आंकड़े व्यापारिक स्थितियों में कोई बदलाव दिखाते हैं या नहीं, और यदि हाँ तो कितनी मात्रा में। साप्ताहिक बैरोमीटर पत्र। व्यापारियों और निवेशकों की विशेष सुविधा के लिए, जिनके पास हमारी तालिकाओं का व्यक्तिगत अध्ययन करने का समय नहीं है, हम साप्ताहिक पत्र प्रदान करते हैं, जो हमारे स्वयं के अध्ययन के परिणामों को बैरोमीटर आंकड़ों में संक्षेपित करते हैं। वर्तमान स्थितियों के बैरोमीटर आंकड़ों की तुलना सामान्य स्थितियों के बैरोमीटर आंकड़ों से करते हैं। आप व्यापारिक, मौद्रिक और निवेश बाजारों में अगली स्थिति की भविष्यवाणी कर सकते हैं। हमारी वर्तमान स्थितियों के बारे में निष्कर्ष पूरी तरह से सही और पूर्ण होने चाहिए, क्योंकि यह कार्य केवल ईमानदारी और गणितीय सटीकता की आवश्यकता करता है और वास्तव में किसी भी ईमानदार, बुद्धिमान और सावधान बुक कीपर द्वारा सत्यापित किया जा सकता है। सामान्य स्थितियों के आंकड़ों के बारे में हम केवल इतना ही गारंटी देते हैं कि वे निष्पक्ष हैं और हमारी सबसे अच्छी समझ के अनुसार हैं। यह जानते हुए कि कई अनुभवी बैंकर और व्यापारी वर्षों से समान कार्य के माध्यम से एक ऐसा निर्णय प्राप्त कर चुके हैं जो हमारे निर्णय से बेहतर हो सकता है। हालाँकि हम सभी आंकड़े प्रदान करते हैं जिनसे हम सामान्य परिस्थितियों पर निष्कर्ष निकालते हैं। हमारे सब्सक्राइबर्स को कोई जोखिम नहीं होता और वे कभी भी इन निष्कर्षों की पुष्टि कर सकते हैं। वर्तमान स्थितियों का आंकड़ा सबसे हाल की बैंक क्लियरिंग, रेलवे कमाई, विदेशी व्यापार, श्रम की स्थिति आदि का अध्ययन करके निर्धारित किया जाता है और हमेशा पूरी व्यापारिक दुनिया की सटीक वर्तमान स्थिति को दर्शाता है। साप्ताहिक आंकड़ों की तुलना करके सब्सक्राइबर्स तुरंत वाणिज्यिक, मौद्रिक और स्टॉक मार्केट स्थितियों की प्रवृत्ति को पहचान सकते हैं। इन साप्ताहिक पत्रों को प्राप्त करने वाले निवेशक और व्यापारी इसलिए संयुक्त राज्य अमेरिका की वास्तविक स्थितियों के साथ निकट संपर्क में रहते हैं और किसी भी समय निम्नलिखित की भविष्यवाणी कर सकते हैं। नंबर एक, संयुक्त राज्य अमेरिका के व्यापारिक स्थितियाँ। नंबर दो, संयुक्त राज्य अमेरिका की मौद्रिक स्थितियाँ। नंबर तीन, संयुक्त राज्य अमेरिका की निवेश स्थितियाँ।
इस पुस्तक के अंतिम प्रूफ पढ़ते समय लेखक को लगता है कि यह पुस्तक कुछ लोगों को शेयरों में निवेश करने के लिए प्रेरित कर सकती है, जो सांख्यिकी और सामान्य परिस्थितियों का सही अध्ययन नहीं करेंगे। इसलिए हम सभी पाठकों को सलाह देते हैं कि यदि वे एक साल में 100 डॉलर सांख्यिकी डेटा एकत्र और संकलित करने में खर्च करने के लिए तैयार नहीं है तो किसी भी शेयर को न खरीदें, बल्कि सभी निवेश उच्च गुणवत्ता वाले बॉन्ड में सीमित करें, जैसा कि परंपरागत बॉन्ड डीलर्स द्वारा सिफारिश की जाती है। एक और बात, चाहे वह शेयर खरीदें या बॉन्ड, निवेशक को पैसे जल्दी बनाने की जल्दी में नहीं रहना चाहिए। निवेशित पूंजी को धीरे धीरे और स्वाभाविक रूप से बढ़ाना चाहिए। पहले चलने से पहले चलने के लिए तैयार रहें और चलने से पहले दौड़ने के लिए तैयार रहें। याद रखें कि अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कई साल होते हैं और सफलता बहुत हद तक धीरे धीरे और सावधानीपूर्वक प्रगति करने पर निर्भर करती है, विशेष रूप से पहले कुछ वर्षों के दौरान। नहीं साहब, आप यकीन मान सकते हैं कि पैनिक्स उन लोगों के कारण नहीं होते जिनके पास पैसा नहीं होता। पैनिक्स उन लोगों के परिणाम होते हैं जिनके पास बहुत अधिक पैसा होता है। अच्छे समय की चोटी कठिन है और कठिन समय की गहराई अच्छे समय है। जब मैं एक आदमी को 8000 ऑटोमोबाइल से बचते हुए देखता हूँ तो मुझे लगता है कि अब अपना पैसा जूते में डाल देने का समय है। इस पर उत्तेजित मत हो, खुश रहो, कल सब ठीक हो जाएगा या अगले दिन या कभी। इस दुनिया की एक अच्छी बात यह है कि कुछ भी इतना लंबा नहीं चलता कि हानि हो सके। मैंने कई पैनिक्स का सामना किया है। मैं एक को मॉर्गन की तरह संभाल सकता हूँ। पैनिक्स खुद को जन्म देते हैं और खुद ही संभाल करते हैं। The end. धन्यवाद। Hindi Audiobook डॉट कॉम। आपका दिन शुभ हो।